हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की धक धक गर्ल माधुरी दीक्षित 55 साल की हो चुकी हैं। 48 साल के करियर में माधुरी दीक्षित ने इंडस्ट्री में कई यादगार फिल्में और गाने दिए हैं। उनकी मुस्कान को देखकर मधुबाला की याद आ जाती है। वही माधुरी दीक्षित जो करोड़ों लोगों के दिलों को धड़काती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि वह एक बार अपने फैंस को छोड़कर चली गई? जब उनका करियर ऊंचाइयां छू रहा था, देश भर में ही नहीं दुनिया भर में माधुरी की खूबसूरती और अदाकारी के चर्चे थे, तो वह सब छोड़ छाड़ कर समंदर पार चली गई थी। इसकी वजह क्या थी और क्यों उन्हें देश छोड़कर जाना पड़ा, फिर वो कैसे भारत लौटी, आइए सब फुर्सत से बताते हैं। 15 मई 1967 को मुंबई में मराठी ब्राह्मण फैमिली में माधुरी दीक्षित का जन्म हुआ। उनके चार भाई बहन हैं। तीन साल की उम्र से कथक क्लास वह जाने लगी थी। महज आठ साल की उम्र में वे एक ट्रेंड कथक डांसर बन गई थी। कथक वह कई स्टेज पर कथक कला से लोगों का दिल जीत चुकी थी। स्कूल से ही माधुरी दीक्षित ने एक्टिंग में दिलचस्पी लेना शुरू कर दिया था। वह स्कूल के ड्रामा में भाग लिया करती थी। जब वह कॉलेज आई तो उन्होंने साइंस में ही करियर संवारने का सोचा, लेकिन माधुरी पर साइंस से ज्यादा एक्टिंग का भूत सवार होने लगा था। कॉलेज की छुट्टियों में सिर्फ आराम और एंजॉय के बहाने उन्होंने अपनी पहली फिल्म साइन कर ली थी। उन्हें तो मालूम भी नहीं था कि वह बड़ी होकर बॉलीवुड की जान बन जाएंगी। वह तो बस छुट्टियों में टाइम पास के बहाने एक्टिंग में आई थी। उन्नीस सौ चौरासी में माधुरी ने अबोध फिल्म से करियर की शुरुआत की। सन उन्नीस सौ चौरासी में माधुरी ने अबोध फिल्म से करियर की शुरुआत की थी। इस दौरान वह महज सत्रह साल की रही। पहली फिल्म फ्लॉप रही, लेकिन समीक्षक और निर्देशक समझ गए थे कि इस लड़की में कुछ तो। यही वजह है कि माधुरी कभी किसी के पास काम मांगने नहीं गईं। उन्हें दूसरी और तीसरी फिल्में मिलती रहीं और वह फिल्में करती चली गईं। हिंदी सिनेमा में कदम रखने के चार साल बाद माधुरी दीक्षित ने अपने करियर की पहली हिट फिल्म दी थी तेजाब। थे अनिल कपूर के साथ जोड़ी और बेहतरीन डांस व एक्सप्रेशन के देश भर के फैंस कायल किया। उन्नीस सौ अस्सी के दशक में माधुरी ने राम लखन, प्रेम प्रतिज्ञा, त्रिदेव से लेकर परिंदा जैसे फिल्मों में काम किया। तो फिर उन्नीस सौ नब्बे तक आते आते जमाई राजा, कृष्ण कन्हैया, प्यार का देवता, धरावी, बेटा, प्रेम दीवाने, संगीत खलनायक, अंजाम, हम आपके हैं कौन, राजा, कोयला, दिल तो पागल है, बड़े मियां छोटे मियां जैसे फिल्मों में माधुरी ने धूम मचा दिया। लोग हैरान तो तब रह गए जब माधुरी दीक्षित ने हम आपके हैं कौन के लिए सलमान खान से भी ज्यादा फीस ली थी। कहा तो यह भी जाता है कि उस जमाने में माधुरी दीक्षित ने करीब 2.7 करोड़ रुपए लिए थे। नाइन्टीज में सब कुछ बढ़िया चल रहा था। वह एक के बाद एक हिट फिल्में दे रही थी। इस दौरान उनका नाम संजय दत्त से लेकर बड़े सितारों से भी जुड़ा। कहा तो यह भी जाता है कि जब संजय दत्त से माधुरी दीक्षित का रिश्ता टूटा तो वह बुरी तरह टूट गई थी। फिर उन्होंने उन्नीस सौ निन्यानवे में अमेरिका में रह रहे cardiovascular surgeon doctor Shriram Nene से शादी कर ली।
शादी के बाद माधुरी दीक्षित पुकार, ये रास्ते हैं प्यार के, हम तुम्हारे हैं सनम, देवदास जैसे फिल्मों में नजर आईं। लेकिन फिर माधुरी दीक्षित ने फिल्मों से ब्रेक लेने का सोचा। वह परिवार पर ध्यान देने के लिए बॉलीवुड को अलविदा कहकर अमेरिका चली गईं। माधुरी का करियर सुपरहिट चल रहा था। निशा के बाद वह चंद्रमुखी तो कभी राणा बनकर स्क्रीन पर लोगों का दिल जीत रही थी। लेकिन फिर वह देश छोड़कर सात समंदर पार चली गईं। फैंस ने उनके बिना सात साल काटे थे। वह साल 2006 में यानी पूरे सात साल बाद इंडिया लौटी और फिर 2007 में आजा नचले फिल्म से कमबैक की।